हेलो वेलकम, मैं हूं तौसीफ और आप देख रहे हैं billi4you और आज मैं आप लोगों को Hexlock के बारे में बताऊंगा। ऐसे तो प्ले स्टोर के ऊपर बहुत सारे एप्लीकेशन अवेलेबल हैं ऐप लॉकिंग और फोटो लॉकिंग से रिलेटेड, बट ये एप्लीकेशन थोड़ा सा खास है, थोड़ा सा अलग है। इसकी सबसे खास बात यह है कि इसमें आप प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हैं अपने घर के अकॉर्डिंग, अपने ऑफिस के अकॉर्डिंग, अपने वर्क प्लेस के अकॉर्डिंग। फॉर एग्जाम्पल व्हाट्सएप है, व्हाट्सएप को आप चाहते हैं कि आपका जो है ऑफिस में ये व्हाट्सएप जो है वो अनलॉक रहे, बट आपके घर में जाते ही ये व्हाट्सएप लॉक हो जाए। तो इस तरह की सेटिंग जो है वो आप प्रोफाइल के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसकी और ख़ास बात यह है कि आप वाईफाई की सेटिंग भी अपने प्रोफाइल के अकॉर्डिंग कर सकते हैं कि जैसे ये आपके घर के वाईफाई से कनेक्ट होगा ऑटोमेटिकली जो है ना आपका प्रोफाइल, घर वाला जो प्रोफाइल है वो एक्टिवेट हो जाएगा। इसकी और ख़ास बात यह है कि fingerprint सपोर्ट करता है, आप you know uninstall होने से प्रोटेक्ट कर सकते हैं और भी बहुत सारी सेटिंग्स है, आप गैलरी, फोटोज़ वगैरह को भी प्रोटेक्ट कर सकते हैं इस एप्लीकेशन के जरिए। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे इस एप्लीकेशन का यूज़ करना है और इसमें क्या-क्या फीचर्स हैं। सबसे पहले चलते हैं प्ले स्टोर में और डाउनलोड करते हैं Hexlock। आप डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। आप इसकी रेटिंग देख सकते हैं, 4.3 रेटिंग है, 1 मिलियन लोगों ने इसे डाउनलोड किया है। तो सिंपली आप इसे इंस्टॉल कीजिए। 5.33 MB की फाइल है, बहुत ही आसानी के साथ आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल होने के बाद सिंपली आप इसे ओपन कीजिए। जब आप फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे तो आपको पिन या फिर पैटर्न सेट करना पड़ेगा। तो चलिए मैं यहाँ पे पिन सेट कर देता हूँ, 1 2 3 4, 1 2 3 4। ये हमारा Hexlock ओपन हो गया। यहाँ पे अभी जो है वर्क प्रोफाइल सिलेक्टेड है। चलिए इसके अंदर मैं एक एप्लीकेशन ऐड कर देता हूँ, व्हाट्सएप। अब यहाँ पे एक्चुअल में प्रोफाइल क्या है, मैं जैसे वर्क प्रोफाइल को एक्टिवेट करूंगा व्हाट्सएप हमारा ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा। यहाँ पे और भी एप्लीकेशन आप ऐड कर सकते हैं। वैसे ही चलिए यहाँ पे आप सिंपली स्लाइड कीजिए और ये आपका Home है। Home के अंदर आप दूसरे एप्लीकेशन को ऐड कर दीजिए या फिर व्हाट्सएप और दूसरे एप्लीकेशन, फॉर एग्जांपल इसके अंदर मैं फेसबुक को लॉक कर देता हूँ। तो मैं जैसे Home को एक्टिवेट करूंगा ऑटोमेटिकली हमारा फेसबुक जो है वो लॉक हो जाएगा। तो आप अपनी जगह के अनुसार, जगह के अकॉर्डिंग जो है वो आप प्रोफाइल को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो सिंपली आपको क्या करना है, सिंपली स्लाइड करना है। आप यहाँ से ऐड भी कर सकते हैं और भी प्रोफाइल अगर आपको चाहिए तो आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे Party, School, Cafe एंड सबसे पहला जो यहाँ पे ऑप्शन है वो ऑफ है। अगर आप ये चाहते हैं कि टेम्परली आप सारे लॉक को हटा दें, इसे डिसेबल कर दें इस एप्लीकेशन को, तो आप यहाँ से ऑफ कर सकते हैं। किसी भी एप्लीकेशन पे कोई भी लॉक नहीं रहेगा, बट आपका प्रोफाइल जो है ना, जैसा आपने क्रिएट किया वो बिल्कुल वैसा ही रहेगा। सिंपली अगर फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे वर्क को एक्टिवेट करता हूँ, आपको सबसे पहले अलाउ करना होगा। यहाँ से आप सिंपली Hexlock को स्लाइड करके अलाउ कर दीजिए, बैक वन टू थ्री फोर। अब अगर मैं Work को एक्टिवेट कर देता हूँ तो अभी हमारा Work एक्टिवेट हो गया और Work के अंदर जो है वो हमारा व्हाट्सएप है। तो अभी हमारा व्हाट्सएप सिर्फ लॉक होगा। मैं अगर व्हाट्सएप ओपन करता हूँ तो आप देख सकते हैं पासवर्ड मांग रहा है, बट चूंकि Home जो है वो हमारा एक्टिवेट नहीं है तो हमारा फेसबुक इजीली ओपन हो जाएगा। बट अगर मैं Home को एक्टिवेट कर दूं, यहाँ पे आप fingerprint के लिए आ गया कि अगर आप fingerprint का यूज़ करना चाहते हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ से इसे इनेबल fingerprint कर देता हूँ। तो ये देखिए, अगर मैं Home को एक्टिवेट कर दूं तो अब हमारा क्या था, Home में हमारा सिर्फ फेसबुक लॉक था। तो चलिए फेसबुक को ओपन करके देखते हैं, फेसबुक, और ये हमारा पासवर्ड मांग रहा है। बट अगर मैं यहाँ पे व्हाट्सएप ओपन करूँ तो बहुत ही आसानी के साथ ये ओपन हो जाता है। तो ये है प्रोफाइल का फंडा। मैं सिंपली fingerprint का यूज़ करके इसे ओपन कर सकता हूँ। लेटर आप यहाँ पे और भी प्रोफाइल जो है वो ऐड कर सकते हैं। आप एक ही एप्लीकेशन को मल्टीपल प्रोफाइल में भी लॉक कर सकते हैं, इसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो सिंपली चलिए मेन्यू में चलते हैं। यहाँ पे एप्लीकेशन लॉकर, app locker, उसके बाद Media Vault है। अगर आपको किसी भी फोटो को, गैलरी की किसी भी फोटो को प्राइवेट करना हो, आप उसे हाइड करना चाहते हो तो आप उसे इस वॉल्ट में ऐड कर सकते हैं। तो सिंपली यहाँ पे ऐड, अलाउ और fingerprint, जो भी आपका पासवर्ड है वो। फॉर एग्जांपल मैं ये पिक्चर सेलेक्ट कर लेता हूँ और ये हमारा यहाँ पे पिक्चर जो है वो ऐड हो गया। यहाँ पे आप टॉप में देख सकते हैं कि यहाँ पे इनेबल uninstall प्रिवेंशन भी आ गया। अगर आप ये चाहते हैं कि आपके इस एप्लीकेशन को कोई भी uninstall ना करे तो आप इस मॉड को इनेबल कर सकते हैं। तो चलिए मैं इनेबल कर देता हूँ, इनेबल एक्टिवेट। आप ये सारी चीज़ें जो है वो आप सेटिंग्स में जा कर के भी कर सकते हैं। चलिए अब हम लोग चलते हैं सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद सबसे पहले आपका जो आता है रीसेट पासकोड, PIN, उसके बाद fingerprint जो कि मैंने इनेबल कर दिया। आप इसे चाहें तो डिसेबल कर सकते हैं। अगर आपका mobile fingerprint सपोर्ट करता है तो इसमें अलग से आपको fingerprint ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, जो भी आपने ऐड किया हुआ है fingerprint वही इसमें काम करेगा। Lock screen कस्टमाइजेशन, अगर आप कलर वगैरह चेंज करना चाहते हैं lock screen का तो आप चेंज कर सकते हैं, या फिर अपना कोई you know custom लगाना चाहते हैं गैलरी से तो आप लगा सकते हैं। वैसे ही रिक्वायर्ड पासकोड जो है इमिडिएटली आप अगर चाहते हैं इसमें कुछ टाइमिंग तो वो चीज़ें आप सेट कर सकते हैं। मैंने इमिडिएटली सेट किया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे uninstall प्रिवेंशन है जिसे मैंने इनेबल किया हुआ है। अगर आप प्रोटेक्ट करना चाहते हैं कि कोई uninstall ना करें, कोई फोर्स स्टॉप ना करें, तो आप इसे एक्टिवेट कर दीजिए, इनेबल कर दीजिए। चलिए मैं आपको सेटिंग्स में ले चलता हूँ और दिखाता हूँ। Okay, application manager, application manager और इसके अंदर जो है वो हमारा कहाँ गया भाई Hexlock, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अनइंस्टॉल एंड फोर्स स्टॉप ये हिडन है, ये Work नहीं करेगा हमारा। तो ये काफ़ी यूज़फुल है कि अगर आप you know चाहते हैं कि कोई फोर्स स्टॉप ना करे तो वो यहाँ से नहीं कर सकता है कुछ भी, आपका पूरी तरीके से जो है वो secure रहेगा। सेटिंग्स में और कुछ देख लेते हैं। ऑटो एक्टिवेट, ये फीचर भी जो है ना काफ़ी यू नो यूज़फुल फीचर है। ये फीचर जो है वो काफ़ी यूज़फुल फीचर है। अगर आप you know वाईफाई के ऊपर भी सेट करना चाहते हैं कि आपके घर का वाईफाई है, ये आपके यू नो ऑफिस का वाईफाई है, तो जैसे आप उस वाईफाई से कनेक्ट होंगे ऑटोमेटिकली वो कनेक्ट हो जाएगा। जैसे कि मैं इसे इनेबल कर देता हूँ, है ना, मैंने ऑटो एक्टिवेट जो है ना वाईफाई इनेबल कर दिया है। अब चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं सेटअप ऑटो एक्टिवेट तौसीफ मैंने कर दिया। अब जैसे मैं तौसीफ से कनेक्ट होऊंगा ना, इस यू नो इस वाईफाई से मैं जैसे कनेक्ट होऊंगा ऑटोमेटिकली Work प्रोफाइल जो है ना वो हमारा एक्टिवेट हो जाएगा। वैसे ही आप दूसरे में सेट कर सकते हैं। चूँकि मैंने ऑलरेडी जो है वो तौसीफ का यूज़ कर लिया है Work के लिए, तो यहाँ पे कोई दूसरा हो तो आप उसका सेटिंग यहाँ पे जो है वो कर सकते हैं। तो ये काफ़ी बेस्ट फीचर है, मुझे लगता है सबसे बेस्ट फीचर इसका यही हमें लगा। ऑटो एक्टिवेट एंड प्रोफाइल का जो फीचर है वो हमें काफ़ी अच्छा लगा, इसलिए मुझे लगा कि आप लोगों को बताना चाहिए। तो आप लोग इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, यूज़ कीजिए, अगर बेहतर लगता है तो आप इसे यूज़ कीजिए, वरना इसे अनइंस्टॉल कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों के लिए एप्लीकेशन हेल्पफुल होगा, आप लोगों को पसंद आया होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, आप इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऊपर क्लिक करके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। खैर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।